Asus Vivobook 15 finally आ गया हमारे पास। S15 OLED की डिमांड ज्यादा थी कमेंट सेक्शन में, बट वो अरेंज हो नहीं पाया, तो मैंने Vivobook 15 कर लिया। ये वही वाली रेंज है जो 60,000 से नीचे आती है ना, और थिन लैपटॉप होते हैं, ग्राफिक कार्ड नहीं होता, और P या फिर U series वाला प्रोसेसर होता है। तो अभी थोड़े दिन पहले HP 15 का रिव्यू किया था, 57990 प्राइस था उसका। अब ये Vivobook 15 है। अब ये वाला जो लैपटॉप है ये भी हमारा लगभग सेम प्राइस का है, उसके अंदर U series processor था, इसके अंदर P series processor है। तो वीडियो में आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपको ये वाला बाय करना चाहिए या वो वाला, मतलब अभी तक जो रिव्यू करें उसके हिसाब से बता पाऊंगा। बाकी डब्बा खोलते हैं और जानते हैं इसके बारे में सारी बातें। तो यहाँ पे कुछ ऐसा टिपिकल सा बॉक्स मिल जाएगा Vivobook का हमारे को। सबसे पहले पुस्तकें निकल जाएंगी, एक 65 वॉट का पावर अडाप्टर निकल जाता है, एंड then finally यहाँ पे निकल जाता है हमारा लैपटॉप। फुल उंगलियों उंगलियों के निशान लगे हुए हैं क्योंकि यूज कर चुका हूँ भाई साहब, दिखावे वाली अनबॉक्सिंग है ये। और भाई लैपटॉप की लुक काफी सही लग रही है यहाँ पे, एकदम बिल्कुल प्लेन एंड सिंपल। यहाँ पे Asus Vivobook लिखा है। तो सबसे पहले स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। ये हमारा i5 1240p processor के साथ आता है, जो 12 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है, 4 पी कोर होते हैं और 8 ई कोर्स होते हैं। और Intel Iris Xe graphics के साथ आ जाएगा। 8 जीबी रैम मिल जाती है 3200 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली। और ये जो रैम हमारी सिंगल चैनल में है, तो आप इसके अंदर एक और स्लॉट लगा सकते हो मैक्सिमम 16 जीबी करने के लिए। Then 512 GB की PCI Gen 3 SSD मिल जाती है और SSD की रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने है। WiFi 6 and Bluetooth version 5 और MS Office 2021 भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। तो भाई अगर HP 15 से कंपेयर करते हैं तो डेफिनेटली प्रोसेसर के मामले बेटर है। उसके अंदर 2 पी कोर वाला प्रोसेसर है, इसके अंदर 4 पी कोर वाला प्रोसेसर है। सेकंड मेन चीज वाईफाई 6 आपको मिल रहा है। थर्ड मेन चीज के अंदर सिंगल चैनल में रैम है, तो आप डेफिनेटली अपग्रेड कर सकते हो। उसके अंदर डुअल चैनल में थी, अपग्रेड का कोई ऑप्शन नहीं। एंड स्टोरेज अपग्रेड के बारे में मेरे को कोई आइडिया नहीं है कितने स्लॉट इसके अंदर SSD वगैरह के हैं, तो उसके लिए आप Asus वालों का सर खा सकते हो आराम से फोन वोन करके, भाई साहब बताओ हमें नहीं पता। और ये भाई मेरी ब्रांड से रिक्वेस्ट भी है, मेंशन कर दिया करो अपनी वेबसाइट पे, अमेजॉन पे, जहां भी मतलब लैपटॉप है तुम्हारा वहां पे होना चाहिए कि कितनी स्टोरेज स्लॉट है और उसमें कितनी मैक्सिमम कर सकते हैं। ये जनता के लिए बहुत हेल्प हो जाएगी, हमारे लिए भी। Talking about the build quality, top lid आपको प्लास्टिक की मिल जाती है और टॉप लिड फ्लेक्स यहाँ पे हमारे को थोड़ा सा ज्यादा मिलेगा, लेकिन क्वालिटी अच्छी है प्लास्टिक की, पकड़ के पता लग जाता है। Then interior भी हमारे को प्योरली प्लास्टिक का मिल जाता है और यहाँ पे मिनिमल सा आपको कीबोर्ड फ्लेक्स भी मिल जाएगा। और पीछे से आप नोटिस करोगे ना, इसके ऊपर कुछ ऐसा प्रिंट सा बना हुआ है जैसे पानी के छींटे नहीं पड़ जाते। एंड पीछे से मैट टाइप फिनिशिंग में और सिंगल फैन मॉड्यूल के साथ आता है। और यहाँ पे हमारे इंटेक के वेंट्स हो जाएंगे और नीचे डाउन फायरिंग हमारे स्पीकर हो जाते हैं। और एक राइट साइड में हमारा एयर इंटेक का वेंट मिल जाएगा। और अगर आप गौर से देखोगे तो एयर एग्जॉस्ट के लिए वेंट हमारे को यहाँ पे मिलता है। जब हमारा लैपटॉप खुल जाता है ना तो हवा हमारी कुछ यहाँ से पास होती है, तो इससे कोई स्क्रीन को कोई दिक्कत नहीं है, बहुत कम आरपीएम में चलता है इसका फैन। एंड यहाँ पे हमारे को हिंज की क्वालिटी ठीक ठीक सी मिल जाती है, मतलब ज्यादा ऐसा स्टडी भी नहीं है और ज्यादा खत्म भी नहीं है। और वॉबलिंग अगर आपको दिखाऊं तो कुछ इतना स्क्रीन वॉबल आपको मिल जाएगा। और इस लैपटॉप का जो वेट है वो 1.6 केजीज है, तो ये exactly thin and light side भी नहीं है और ये एग्जैक्टली बिल्कुल हेवियर साइड भी नहीं है, मीडियम मीडियम कहेंगे, सिंगल हैंड से आप कैरी कर सकते हो। और ये लैपटॉप हमारा मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन के साथ आता है, तो कहना Asus का कि अगर थोड़ा बहुत जैसे बैग में रखा है गिर जाए इधर उधर, मतलब थोड़ा बहुत झेल जाएगा ये ना।
बाकी तो लैपटॉप के साथ कुछ ऐसा करना मत, क्योंकि बहुत फ्रेजाइल चीज होती है, खराब हो सकती है आपकी। और 15 इंचेस का लैपटॉप है, फुल साइज का कीबोर्ड मिलता है एंड ट्रैक पैड का साइज भी यहाँ पे बढ़िया है। और हाँ, कीबोर्ड के अंदर कोई भी बैकलाइट नहीं है, नॉर्मल कीबोर्ड है, टाइपिंग एक्सपीरियंस बढ़िया है। और ट्रैक पैड के साथ स्क्वायर स्क्वायर देख रहे हो, ये हमारा फिंगरप्रिंट रीडर है एंड फिंगरप्रिंट काफी बढ़िया फास्ट फिंगरप्रिंट है। एक बार फिर से दिखा देता हूँ आपको, ये, ये मैंने टच किया एंड ये इंस्टेंटली ओपन हो गया। राइट साइड में हमारे को पावर इनपुट पोर्ट मिल जाता है, H D M I one point four का पोर्ट मिल जाता है। H D M I one point four से आप ten eighty P one twenty hertz तक आउटपुट ले सकते हो और फोर के थर्टी हर्ट्ज तक ले सकते हो। तो जिनके माइंड में डाउट होता है ना कि सिक्सटी हर्ट्ज स्क्रीन वाला लैपटॉप है तो आउटपुट एचडीएमआई से भी सिक्सटी हर्ट्ज मिलेगा, ऐसा नहीं होता, एचडीएमआई का वर्जन देख लेना। उसके बाद दो USB three point two gen one type A port मिल जाते हैं, एक USB three point two gen one type C port मिल जाता है और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो। और लेफ्ट साइड में एक सिंगल पोर्ट है USB three point two gen one type A वाला। तो भाई टाइप ए पोर्ट्स के मामले में तो कोई दिक्कत नहीं है। एक R J forty five LAN port दे सकते थे क्योंकि nineteen point nine M M thin है, इतना ज्यादा भी थिन नहीं है, इतना ज्यादा थिक भी नहीं है, तो वो वाला पोर्ट एड ऑन हो सकता था। और एक एसडी कार्ड स्लॉट जो मैं हर बार बोलता हूँ वो तो पता नहीं लैपटॉप्स में क्यों नहीं देते ब्रांड्स, प्लीज यार थोड़ा समझो भावनाओं को हमारी। एंड यस, डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। 15.6 इंच की डिस्प्ले मिल जाती है, ten eighty P full H D anti glare sixty hertz, two fifty nits की ब्राइटनेस है, 45% एनटीएससी है एंड टीयूवी राइनलैंड सर्टिफाइड भी है। और ये हमारा टीएन पैनल है, आईपीएस नहीं है, तो आपको व्यूइंग एंगल्स थोड़े से आपको वॉश्ड आउट से मिलेंगे। बाकी बेजल भी ठीक ठाक है, ज्यादा से कोई चौड़े बेजल नहीं है। यूजुअली ऊपर थोड़ा पतला होता है बेजल, यहाँ पे ऊपर और नीचे सिमेट्रिकल सा है। बाकी चलाने में ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे कलर्स वगैरह वही ठीक ठीक से मिल जाएंगे, 45% एनटीएससी वाले, ज्यादा उम्मीद करने की जरूरत नहीं है इस प्राइस रेंज में। और अगर आपको बेसिक कंटेंट कंज्यूम करना है, मल्टीमीडिया वगैरह, इस टाइप की डिस्प्ले मिलती है ऐसे लैपटॉप्स में। बाकी यस, मैं आईपीएस एक्सपेक्ट कर रहा था बट नहीं है इसके अंदर। अब इस लैपटॉप के बैटरी बैकअप ने मेरे को बहुत ज्यादा सरप्राइज कर दिया। बैटरी ज्यादा वाट आवर की नहीं है, 42 वाट आवर की बैटरी है, लेकिन 5 घंटे का बैकअप दिया इसने मेरे को। मतलब वो यूसेज की थी, screen brightness 50% off, basic अपना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना, यूट्यूब की वीडियो देख ली, इंटरनेट वगैरह ब्राउज कर लिया, उसके अंदर 5 घंटे का बैकअप। तो भाई बैटरी बैकअप के मामले में कहूंगा बढ़िया है। ट्वेल्थ जनरेशन के जितने लैपटॉप आ रहे हैं ना, मतलब इनका प्रोसेसर काफी सही है, क्योंकि इसके अंदर एफिशिएंसी कोर्स अलग कर दिया ना, तो बैटरी पे चलता है तो वो कुछ कर लेता होगा सिस्टम अपना कि हाँ भाई ज्यादा जोर नहीं डालना लैपटॉप पे, तो वही चीज है। अब जरा इसके स्पीकर स्पूकर की आवाज सुन लें। वैसे मैं सुन चुका हूँ, एक बार कैमरे के सामने दोबारा सुन लूँ ना तो बोलने में आसानी होती है। एनसीएस चलाएंगे सर, कॉपी तो राइट नहीं चाहिए ना सानू। स्पीकर वही है, बैलेंस्ड, बिल्कुल डाउन फायरिंग वाले स्पीकर है और बिल्कुल बैलेंस साउंड है, कोई ज्यादा ऐसी खास ऐसी लंबी चौड़ी साउंड नहीं मिलेगी आपको। नॉर्मल अकेले बैठ के अगर चला रहे हो तो काम चल जाएगा।
और ये इसका वेबकैम टेस्ट है, मैं पहले से ही लो लाइट में खड़ा हो गया हूँ और कुछ ऐसी क्वालिटी आपको मिलेगी, सिर्फ एक नॉर्मल सी लाइट जल रही है सामने, तो उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि लो लाइट में कैसी performance देगा। और माइक की क्वालिटी जो मेनली है वो है।
एंड इसके अंदर ये बढ़िया चीज है, फिजिकल शटर बटन मिलता है आपको। यहाँ से आप इसको इधर करोगे, ये हमारा वेबकैम बंद हो गया, और यहाँ से आप इसको खोल दो, ये खुल गया। अब जरा performance और benchmarks की बात कर ली जाए, 1240p प्रोसेसर है इसके अंदर एंड यस उसके हिसाब से जो सिनेबेंच के स्कोर्स हैं आपके सामने है, 10,242 multi core and single core 1654। और गीक बेंच में भी कोई डिसअपॉइंट नहीं किया, 4823 मल्टी कोर एंड 1416 का single core. Then day to day task की बारी आती है तो पीसी मार्क 10 4902।
फोर हमारा स्कोर है। इसमें 5000 एकदम बढ़िया माना जाता है, तो ये 5000 के आसपास है। तो डे टू डे टास्क में भी मतलब जो आपका ऑफिस वर्क वगैरह होता है उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और बाकी ये क्रॉस मार्क का स्कोर है, ये कंपैरिजन के लिए अगर आपको देखना हो तो वीडियो पॉज करके देख लेना। क्रॉस मार्क के लिए वही दूसरे लैपटॉप से अगर कंपेयर करना हो ना तो किसका कितना ज्यादा है कुछ है, तो उससे आपको प्रोसेसर का अंदाजा हो जाएगा। अब रियल टाइम यूसेज की बात कर लेते हैं, तो भाई अगर आपको टेन एटी पी editing करनी है इसके अंदर आपकी आराम से हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद मल्टीटास्किंग हमने इसके अंदर करके देखी, यूट्यूब पे वीडियो प्ले करना फोर के वाली, और अलग अलग टैब्स खोल दिए बहुत सारे, और नॉर्मल उसके बाद सॉफ्टवेयर खोल दिए, उसमें बिल्कुल लैग नहीं हुआ, लैपटॉप परफेक्टली काम कर रहा था। आप कॉलेज जा रहे हो, आपका साठ हजार के आसपास बजट है, आपको कोडिंग वोडिंग करनी है, आपको बेसिक टास्क करने हैं, उसके हिसाब से भी आप इसके अंदर सारा कुछ कर सकते हो। बाकी और फोटोशॉप वगैरह चलाना वो हो जाएगा, बट डिस्प्ले इतनी अच्छी नहीं है, कलर एक्यूरेसी इतनी अच्छी नहीं है, बट स्टिल अगर आपको कलर एक्यूरेसी वाले काम नहीं करने, जस्ट performance वाले काम करने हैं, तो इतनी performance तो ये दे देगा। बाकी सिक्सटीन जीबी रैम में आप अपग्रेड कर सकते हो फ्यूचर में, तो और तगड़ी performance आप निकाल सकते हो इस लैपटॉप से। बाकी और एक्स्ट्रा क्या कर सकते हैं, मतलब कौन से टाइप के यूजर के लिए, मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं रिप्लाई कर दूंगा कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हमें रिव्यू के टाइम में ना कभी कभी सारा कुछ याद नहीं आता। <laughs> और जी टी ए फाइव टेस्ट किया था मैंने इसके अंदर सेवन ट्वेंटी पी पे और वही नॉर्मल सेटिंग्स पे, एंड उसके अंदर वही पच्चीस तीस एवरेज एफ पी एस मिल रहे थे। तो i5 वाली कैजुअल gaming जैसे आप सारे लैपटॉप से कर सकते हो वही मिलेगी। और वैलोरेंट मैंने नहीं चलाया, उसके अंदर फायदा क्या सिक्सटी हर्ट्ज का पैनल है। बाकी अगर वैलोरेंट चलाओगे ना वही साठ सत्तर अस्सी एफ पी एस मिलेंगे और वो इतना फायदेमंद है नहीं, तो फिर मैंने वो टेस्ट ही नहीं किया। तो बस यही था इसका रिव्यू Asus Vivobook 15 जो हमारा 2022 वाला वेरिएंट है i5 के साथ। एंड इसके अंदर आपको फोर्टीन इंचेस भी मिल जाएगा एंड आई थिंक शायद i3 भी मिल जाएगा। तो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर आपको चेकआउट करना हो वहां से कर लेना। और ये हमारा फिफ्टी एट थाउजेंड का लैपटॉप है, फिफ्टी एट थाउजेंड के हिसाब से इस प्राइस रेंज में यही आपको मिलेगा। प्रोसेसर अच्छा है, बाकी मेरे को ऐसी कोई दिक्कत नहीं लगी। दिक्कतें निकालने को तो कितनी भी निकाल दो, बट जिस प्राइस रेंज में आ रहा है उस हिसाब से भी तो देखना पड़ेगा ना। और हाँ, एक चीज मैं क्लियर कर दूं, इस टाइप की वीडियोस में बहुत लोग कमेंट करते हैं कि पचपन साठ हजार हम इसमें खर्च करेंगे, इससे अच्छा तो gaming लैपटॉप ले लेंगे। तो भाई gaming लैपटॉप हर कोई परचेज नहीं करता, हर किसी को gaming नहीं करनी, किसी को थोड़े लाइट वेट लैपटॉप चाहिए और उनको ग्राफिक कार्ड की दूर दूर तक नीड नहीं है, डे टू डे टास्क करने हैं और लैपटॉप दिखने में स्लिम और स्लीक हो, उनके लिए वही मैटर करता है। तो ये उस टाइप की ऑडियंस को टारगेट करते हैं। और इन लैपटॉप्स के अंदर बैटरी बैकअप भी ज्यादा मिलता है। अगर कंपेयर करते हैं ना gaming लैपटॉप से, तो अगर आपको gaming करनी है, editing करनी है, हाई एंड टास्क करने हैं, तो डेफिनेटली आप gaming लैपटॉप लो, किसने मना किया है। बट उसके अंदर फिर बैटरी बैकअप नहीं मिलेगा, बल्कि लैपटॉप होगा और लुक्स भी थोड़े gaming वाले मिल जाएंगे, तो वो चीज मैटर करती है। ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, तो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखना। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही था। तो आपके क्या थॉट्स है इस लैपटॉप के बारे में और कोई लैपटॉप जो चाहते हो रिव्यू वगैरह के लिए, मेरे को कमेंट सेक्शन बता देना। एंड कमेंट सेक्शन की एक और बात शेयर कर लूं, कुछ लोग क्या करते हैं ना, पुरानी वीडियोस पे कमेंट करते हैं, तो मैं कभी ना पढ़ नहीं पाता। जो भी लेटेस्ट वीडियो आती है ना चैनल पे, उस पर कमेंट कर दिया करो, वो मैं लगभग सारे पढ़ने की कोशिश करता हूँ, तो रिप्लाई आपको मिल जाएंगे कोई पुरानी बात से रिलेटेड भी, तो कर दिया करो कमेंट, कोई दिक्कत नहीं है, भाई से एकदम फुल कनेक्ट में रहना है। चलो बहुत होगी बात है, लाइक मारो, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट जो करना करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए बाय।